हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम प्रैक्टिस करेंगे पैराग्राफ राइटिंग्स, अनुच्छेद लेखन। तो आप सभी को ये तो पता ही है पैराग्राफ राइटिंग क्या होती है, है ना। यह हमारे स्कूल में कंपटीशन भी होता है पैराग्राफ राइटिंग का, है ना। तो ये सब हम पहले से ही जानते हैं कि पैराग्राफ राइटिंग क्या होती है। चलिए और इसके बारे में हम विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। किसी एक विषय को लेकर संक्षेप में उसके बारे में लिखना ही अनुच्छेद कहलाता है, राइट। जैसे हम आपका कोई कंपटीशन होता है तो हम पैराग्राफ राइटिंग में क्या करते हैं, एक टॉपिक ब्लैक बोर्ड में लिख देते हैं और आप उस उसे उतारते हैं पैराग्राफ राइटिंग में, वैसे ही है, ठीक है। इसमें विषय से संबंधित समस्त बातें 10-12 पंक्तियों में ही स्पष्ट रूप से लिखी रहती है। अनुच्छेद लेखन में यह ध्यान रखना चाहिए कि भाषा सरल, सुबोध तथा वाक्य छोटे-छोटे होने चाहिए। अब अनुच्छेद लेखन का प्रयोग कई विधियों से किया जाता है, जैसे पहला है किसी समाचार पत्र में किसी साम-, सामयिक विषय पर लिखना, दूसरा है किसी के द्वारा मिले मौखिक संदेश को लिख कर देना या अपनी किसी विशेष बात को अपनी डायरी में लिखना आदि। ये सभी अनुच्छेद लेखन के अच्छे माध्यम होते हैं, ठीक है। तो अनुच्छेद मीन्स क्या हो गया, समझ में आया यहाँ पर कि जब भी हम कोई टॉपिक अपना लिखना चाहते हैं जो हम याद रख सके तो हम उसे क्या रख, किसमें लिख लेते हैं, डायरी में लिख के हम रख लेते हैं। अनुच्छेद मतलब छोटे-छोटे शब्दों में उसे लिख के रख लेते हैं, है ना, वाक्यों में कि हमें ये याद रहे। तो और फिर किसी समाचार पत्र में किसी हम सामयिक विषय पर लिखना, तो ये सब क्या है, अनुच्छेद लेखन है, है या इसे हम कहते हैं पैराग्राफ राइटिंग। ओके, अब बढ़ते हुए अपराध, यहाँ पर कुछ टॉपिक दिया हुआ है, इस ये लिखा हुआ है, इसे मतलब किस तरह से हमें अनुच्छेद लिखना चाहिए, किस तरह से हमें छोटा सा टॉपिक तैयार करना चाहिए। तो यहाँ पर टॉपिक दिया है बढ़ते हुए अपराध। तो क्या है, मैं अपने क्षेत्र इंदिरा नगर में आए दिन हो रही चोरी, छेड़छाड़ तथा चेन खींचने जैसे आपराधिक घटनाओं की ओर पुलिस अधिकारियों तथा उनके प्रति जिम्मेदारी, जिम्मेदार अधिकारियों का ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। अपराधियों की गतिविधियों को देख, देखने से ऐसा लगता है कि उन्हें किसी भी तरह का कोई भी भय नहीं है। वे निडर होकर अपराध को अंजाम दे रहे हैं। अधिकारियों को उनके विषय में सूचना दी जा चुकी है, किंतु दुख की बात है कि इस तरफ उन्होंने जरा भी ध्यान नहीं दिया। इस बार मैं आशा करती हूँ कि आपराधिक घटनाओं से संबंधित अधिकारियों तक मेरा निवेदन पहुंचेगा और वे अनुशासनात्मक कदम अवश्य उठाएंगे। तो यहाँ पर यही स्पष्ट हो रहा है कि उन्होंने एक शिकायत पत्र लिखा है किसी अधिकारी को और मतलब छोटे से टॉपिक उन्होंने तैयार किया है और अपने अधिकारियों को अपने क्षेत्र के बारे में सूचना दी है। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पर लिखा है अब डायरी लेखन। अब डायरी में हम किस तरह से लिख सकते हैं, जैसे दिया है मेरे शहर में के अंबेडकर मैदान मैदान में जेमिनी सर्कस लगा था। मेरे पिताजी ने रविवार को कार्यालय से में छुट्टी होने के कारण हम भाई बहनों तथा मम्मी को सर्कस दिखाने का प्रोग्राम बनाया। हम सब खासकर मैं और मेरी बहनें सुबह से ही सर्कस देखने जाने के लिए बहुत ही उत्साहित थे। पिताजी हम लोगों को लेकर ठीक चार बजे ही अंबेडकर मैदान में पहुँच गए। पिताजी ने सर्कस की टिकट पहले ही ले ली थी, तो हम लोग अपनी सीट पर जाकर बैठ गए। ठीक है, फिर सर्कस शुरू हुआ। पहले जो पहले जोकर आया, उसने अपने अजीबो गरीब व्यवहार से सबको हंसाया और उसके बाद कई कालाबाज एक साथ आए और हवा में अपनी कालाबाजियाँ दिखाने लगे। उन्हें हवा में उछलते देखकर आश्चर्य भी हुआ और डर भी लग रहा, डर डर भी लग रहा था कि कहीं वे गिर ना जाएँ। इसके बाद तो हाथी, बंदर, शेर, भालू आदि जानवरों की सूझबूझ और करतब देखकर सभी ने दांतों तले उंगली चबा, दबा दी। हम लोगों ने सर्कस का भरपूर आनंद उठाए। शो के समाप्त होने के बाद हम सभी बाहर आ गए और पिताजी ने हम लोगों को आइसक्रीम खिलाई, खाना भी बाहर ही खाया और फिर खुशी खुशी घर वापस आ गए। सचमुच मेरे लिए वह दिन एक यादगार दिन बन गया। तो यहाँ भी स्पष्ट हो रहा है कि किस तरह से हम जो भी समय बिताया है उसे हमने अपनी डायरी में लिख लिए हैं और उसे हम कभी भी हम खोल के देखेंगे तो वो हमारे सामने एक यादगार की की तौर पे हमारे सामने हमेशा साथ में रहेगी। ठीक है, तो ये हमारे डायरी लेखन था। अब एक और पॉइंट है अनुच्छेद लेखन। तो ये अनुच्छेद लेखन भी उसी तरह से है कि हमें किस तरह से लोगों को के बारे में अनुच्छेद टिप्पणी करनी चाहिए, कहने का मतलब है ना। तो यही था हमारा आज का टॉपिक। तो हम आज हम सिर्फ रीडिंग किया है, ये रीडिंग के लिए ही है। तो आप प्रयास करेंगे कि आप जब भी कोई यादगार पल हो तो उसे अपने डायरी में ज़रूर नोट करें। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर टॉपिक दिया हुआ है, अपने शहर के दैनिक समाचार पत्र के लिए अपने क्षेत्र किसी समस्या से अवगत कराने हैं तो कोई अनुच्छेद लिखना है, है ना। आप सभी किसी मेले आदि में घूमने के घूमने के वर्णन का डायरी में लिख लो, किसी सामाजिक विषय पर एक अनुच्छेद लिख लो। तो ये आप अपने तरह से, अपने तरफ़ से ये कर सकते हैं, है ना? तो यही है आज का हमारा टॉपिक अनुच्छेद लेखन। तो इसे एक बार फिर आप रीड करेंगे और उम्मीद है कि आप इसे अपनी डायरी में लिखने का प्रयास करेंगे। Okay, bye bye students.